हेलो फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं वेर, let और const के बारे में। तो ये तीन कीवर्ड हैं JavaScript में, वेर, let और const। इनका यूज वेरिएबल को बनाने के लिए, ऑब्जेक्ट, एरे है ना, इन सब डेटा टाइप को बनाने के लिए इनका यूज किया जाता है। तो ये जो तीनों हैं इनमें आपस में डिफरेंस भी है, जो हम देखने वाले हैं इस वीडियो में क्या क्या डिफरेंस है। मतलब पिछले वीडियो में आपने देखा था वेरिएबल क्या होते हैं, वेरिएबल के बारे में हमने स्पेसिफिकली समझा था और उनमें भी ये डिस्कशन हुआ था कि वेर, let और const का, क्योंकि इन्हीं की मदद से वेरिएबल बनते हैं। बट एक्चुअल में इनकी किस तरह से वर्किंग है, फंक्शनैलिटी क्या है, क्या क्या इनके रूल्स है बनाने के, कि अगर हम वेर से डिफाइन करें, let से डिफाइन करें तो होगा क्या, तो उसका प्रैक्टिकल आज हम देखने वाले हैं इन डिटेल में। ठीक है, तो हम स्टार्ट करते हैं सबसे पहले वेर से। तो हम पढ़ लेते हैं इसके बारे में क्या लिखा है। In JavaScript var, let and const are use to declare variables. तीनों का इस्तेमाल हम करते हैं वेरिएबल को डिक्लेयर करने के लिए। ठीक है, but they have some important difference. तीनों में डिफरेंस है, क्या डिफरेंस है वो हम देखते हैं। Var is a function scope. ठीक है, आज हम इनका प्रैक्टिकल भी देखने वाले हैं और ये बहुत इंपॉर्टेंट है इंटरव्यू में, अपने एक्सपीरियंस से मैं बता रहा हूँ, इसको आप याद कर लेना इस वाले को खास तौर से, कि वेर जो होता है वो उसका होता है फंक्शन स्कोप, जबकि let और const का होता है ब्लॉक स्कोप। ठीक है, तो this means that variable declare with the var are accessible throughout the entire function they are declare in. ठीक है ना, जिसमें ब्लॉक स्ट्रक्चर होते हैं बनाने के, तो उसके ब्लॉक होते हैं कुछ इस तरह से, कर्ली ब्रैकेट खोल के बंद करके, ये वाले। ठीक है, इसके अंदर हम कुछ स्टेटमेंट लिखते हैं। अब ये जो ब्लॉक है, ये ब्लॉक किसी भी चीज़ का हो सकता है, किसी भी चीज़ का मानो कि ये कोई एक फंक्शन का ब्लॉक हो सकता है, ठीक है, इस तरह से, या ये फॉर लूप का हो सकता है, ये वाइल लूप का हो सकता है, या ये do while का हो सकता है, है ना, या ये स्विच केस का हो सकता है, ठीक है, या ये if else का हो सकता है, इफ़ का हो सकता है, या एल्स का हो सकता है। यानी कि ये जो ब्लॉक है ना कर्ली ब्रैकेट वाला, ये अलग अलग हो सकते हैं अलग अलग कॉन्सेप्ट के, लेकिन ब्लॉक होंगे ज़रूर।
ठीक है, ये आप समझते भी हैं इस बात को। ये एक ब्लॉक स्ट्रक्चर programming लैंग्वेज है, इस नाम से भी उस programming लैंग्वेज को उपाधि दी जाती है, है ना, नाम से प्रोनाउंस किया जाता है जिसमें ब्लॉक होते हैं, कि वो programming language block structure programming language है। इसका मतलब JavaScript भी ब्लॉक स्ट्रक्चर programming लैंग्वेज है। ठीक है, तो जो हमारी डेफिनेशन है इसमें लिखा है var is a function scope, जबकि let और const is a block scope. इसका मतलब ये है अगर ब्लॉक स्कोप है तो ब्लॉक के अंदर बने हुए वेरिएबल, ठीक है, ब्लॉक के अंदर बने हुए वेरिएबल केवल ब्लॉक के अंदर ही एक्सेसिबल होंगे, कंसोल लॉग करेंगे ए को, ठीक है, तो ये एक्सेसिबल हो जाएगा। बट let के केस उसमें let और const में ये अंदर से एक्सेसिबल होंगे, लेकिन अगर मैं वेर लगा देता हूँ let और const के अलावा, तो अब मैं गारंटी नहीं दे सकता कि ये अंदर से ही एक्सेस होगा, इधर ये बाहर से भी हो सकता है। आप नहीं मानोगे ना, क्योंकि ये काफ़ी टेढ़ी चीज़ हो जाएगी अगर मैं इसे बाहर से एक्सेस करूँगा। तो यही चीज़ है कि वेर एक फंक्शन स्कोप है, यानी फंक्शन के ब्लॉक में ही एक्सेसिबल होगा। अगर वो ब्लॉक फंक्शन का फंक्शन नहीं है, फंक्शन का ब्लॉक नहीं है, तो वो बाहर से भी एक्सेस हो सकता है, जबकि let और const किसी भी ब्लॉक के बाहर से एक्सेसिबल नहीं होंगे। अब हम एग्जाम्पल से इस चीज़ को समझेंगे, ठीक है, ये और पढ़ लेते हैं वाली line. This means that variable declare with var are accessible throughout the entire function, ठीक, दे आर डिक्लेयर इन, जहाँ पर भी वो डिक्लेयर है उसी के अंदर से वेर एक्सेसिबल होगा, जबकि वेरिएबल डिक्लेयर विद let और const are only accessible within the block. तो इसका मतलब यह है कि वेर कीवर्ड से बना हुआ वेरिएबल अगर हम इफ ब्लॉक के अंदर बनाते हैं या लूप के अंदर बनाते हैं तो वो आउटसाइड ऑफ ब्लॉक एक्सेसिबल हो जाएगा, ठीक है, लेकिन let और const वाले नहीं होंगे। ये पहला एग्जाम्पल इस बात का सबूत है। देखिए क्या लिखा, एक वेरिएबल बना एक्स नाम का जिसमें असाइन है वन, एक है वाई जिसमें असाइन है टू, एक है जेड जिसमें असाइन है थ्री। वेर, let और const तीनों कीवर्ड की मदद से बने हुए वेरिएबल हैं, वेर, let और const। पूरा का पूरा कोड एक फंक्शन में है, ध्यान रखना, ठीक है, फंक्शन स्कोप में है, फंक्शन के ब्लॉक के अंदर है पूरा कोड, बाहर हम केवल कॉल करा रहे हैं, है ना। अब दूसरा ब्लॉक इफ का है, ठीक है, यह है फंक्शन का ब्लॉक, यह है इफ का ब्लॉक। अब देखिए यहाँ फंक्शन स्कोप और ब्लॉक स्कोप, ठीक है, ध्यान से समझना। इफ का ब्लॉक जिसमें ट्रू है, ट्रू है यानी कि अंदर का भी कोड चल जाएगा इफ ब्लॉक के अंदर का। तो देखिए कैसे होगा, फंक्शन कॉल हुआ, ये फंक्शन चला, पहली लाइन एक्स में आ गया वन, वाई में आ गया टू, जेड में आ गया थ्री, ठीक है।
अब कंडीशन ट्रू हुई तो एक्स में आ गया फोर। तो अब आप ये मत समझना, क्या नहीं समझना अभी हम बताएंगे। तो वेर एक्स असाइन हो गया फोर, ऊपर भी वेर एक्स जिसमें हो गया वन। तो अभी आप क्या समझते हैं इससे कि अगर हमने फोर असाइन किया तो क्या इसमें चेंज हो गया? वाई में हमने फाइव असाइन किया तो इस वाले वाई की भी वैल्यू टू से बदल कर फाइव हो गई। इस वाले जेड में हमने सिक्स असाइन किया तो क्या इस वाले जेड की वैल्यू थ्री से बदल कर सिक्स हो गई? तो देखिए क्या होगा, जब हम कंसोल लॉग कराएंगे ना तो अंदर की तो वैल्यू यही है, तो अंदर तो फोर फाइव सिक्स प्रिंट होगा, बट वेयर का केस हमने समझा कि ये फंक्शन स्कोप है, यानी इसका स्कोप केवल फंक्शन के अंदर होगा और किसी यानी फंक्शन के ब्लॉक के अंदर होगा, फंक्शन के ब्लॉक के बाहर एक्सेस करेंगे तो नहीं होगा। लेकिन ये नहीं कहा कि ये इफ़ के ब्लॉक के बाहर एक्सेस नहीं होगा, ठीक है। तो ये है फंक्शन स्कोप, यानी कि यहाँ पे जो एक्स लिखा है ये लिखा है इफ़ ब्लॉक के अंदर, किसी फंक्शन के अंदर नहीं है, इफ़ ब्लॉक के अंदर है। तो यहाँ पे जब एक्स में असाइन कर रहे हैं ना तो एक्चुअल में बात हो रही है इस वाले एक्स की, ठीक है, क्योंकि वेयर कीवर्ड से बने वेरिएबल मैटर नहीं करेगा कि वो फंक्शन ब्लॉक के अलावा किस ब्लॉक में है, वो बाहर से भी एक्सेसिबल हो जाएगा। तो इसीलिए जब हमने वेर एक्स असाइन फोर किया तो एक्चुअल में वेर एक्स असाइन वन की वैल्यू बदलकर वेर एक्स असाइन फोर हो जाएगी, ठीक है। तो जब हमने अंदर वाले कंसोल लॉग को प्रिंट करा एक्स वाई जेड तो आ गया फोर फाइव सिक्स, लेकिन जब हमने इफ़ ब्लॉक के बाहर इस वाले कंसोल लॉग को प्रिंट करा तो एक्स की वैल्यू ये वाली बदल वन से बदल के हो गई फोर, तो एक्स की वैल्यू आ गई फोर, जबकि वाई जेड की वैल्यू हो गई टू थ्री ऊपर वाली। क्यों? क्योंकि ये है ब्लॉक स्कोप, ठीक, यानी ये वाले वाई जेड अलग हैं, ये वाले वाई जेड अलग हैं JavaScript कंपाइलर की नज़रों में। But where x assign one और ये वेर एक्स असाइन फोर, यहाँ पर जो ये एक्स वेरिएबल है ये एक ही वेरिएबल है, JavaScript कंपाइलर की नज़रों में ये दो अलग अलग एक्स वेरिएबल नहीं है, अंडरस्टैंड, ठीक है। इंटरनली ये होता है कि तीनों के लिए अलग मेमोरी बनती है, इनके लिए अलग मेमोरी बनती है, लेकिन कॉन्सेप्चुअली क्या होगा कि इन दोनों के लिए अलग मेमोरी बनी, इन दोनों के लिए अलग मेमोरी बनी, इसके लिए अलग मेमोरी बनी, इसके लिए अलग मेमोरी बनी, ठीक है। इसी वजह से अंदर वाले इस तरह से प्रिंट हुए, बाहर वाले एक्स की वैल्यू सेम प्रिंट हुई, ठीक है, क्योंकि एक्स जिस मेमोरी लोकेशन को पॉइंट करा उसमें वैल्यू बदली है, जबकि वाई जेड के केस में ऐसा नहीं हुआ।
तो इसलिए इसकी वैल्यू फोर आई, लेकिन वाई जेड की वैल्यू जो ऊपर थी उसमें वही वाली प्रिंट हुई। तो ये होता है फंक्शन स्कोप और ब्लॉक स्कोप। ठीक, in this example the var variable x is accessible both inside and outside the if block. ठीक, दोनों इफ ब्लॉक के अंदर और इफ ब्लॉक के बाहर दोनों में एक्सेसिबल होगा, जबकि the let and const variable y and z are only accessible within their respective block, उसी ब्लॉक के अंदर ही एक्सेसिबल होगा। इसका और बेहतर एग्जाम्पल है ये, अगर आपको क्लियर नहीं हुआ तो देखिए, एक फंक्शन है एग्जाम्पल फंक्शन जिसमें एक्स असाइन किया है वन। इस वाले एग्जाम्पल से आपको पूरी तरह क्लियर हो जाएगा, ठीक है, समझना। एक फंक्शन है एक्स असाइन वन और इनसाइड फंक्शन एक्स बराबर एक्स, ठीक, फंक्शन के अंदर यानी इनसाइड फंक्शन एक्स की वैल्यू क्या है तो हमने प्रिंट कराई है, हमने फंक्शन कॉल कराया, ऊपर से ही पढ़ना कोड को क्योंकि कंपाइलर भी ऐसे ही रन करेगा। तो जैसे ही कंपाइलर आया तो उसने लाइन पढ़ी तो वहाँ पे कुछ करेगा नहीं क्योंकि ये तो फंक्शन डेफिनेशन है। इसको उनने पढ़ा तो वहाँ कॉल हो रही है तो देखेगा एग्जाम्पल फंक्शन ये ऊपर बना हुआ है, तो जैसे ही एक्स में आ गया वन, कंसोल करा inside function x assign x की वैल्यू, तो इनने दिखा दिया इनसाइड फंक्शन आउटपुट में एक्स असाइन वन, बिल्कुल ठीक है, है ना, बिल्कुल ठीक बात है। अब देखिए ट्राई ब्लॉक चला, कंसोल लॉग आउटसाइड एक फंक्शन। अब हमने क्या किया कि ये जो एक्स वेरिएबल है ना, इसको हमने आउटसाइड फंक्शन यानी फंक्शन के बाहर एक्सेस करने की कोशिश करी है। अगर ये एक्सेस होता है तो ये मैसेज प्रिंट होगा, और अगर ये एक्सेस नहीं होता है तो ये मैसेज प्रिंट होगा। तो देखिए क्या हुआ, जब ये लाइन प्रिंट हुई इसके बाद आया X variable is not access outside of function. बिल्कुल, जब ये फंक्शन के अंदर बना हुआ है तो फंक्शन के अंदर ही इसका स्कोप है। और यही चीज़ हमने पढ़ी थी कि वेर वेरी वेर कीवर्ड की मदद से बने हुए वेरिएबल केवल फंक्शन स्कोप होते हैं, ठीक है। वेर कीवर्ड की मदद से बने हुए वेरिएबल का स्कोप फंक्शन स्कोप होता है, तो फंक्शन के बाहर एक्सेस करेंगे तो वो नहीं होगा, अंडरस्टैंड। अब देखिए ये दूसरा एग्जाम्पल, तो इसलिए आ गया X variable is not access outside of function, ठीक है। फिर से अगला चला, अब हमने देखिए ऊपर क्या है, फंक्शन का ब्लॉक है, अब नीचे क्या है, इफ का ब्लॉक है। अब यहाँ देखना इंटरेस्टिंग चीज़, ये भी वेर कीवर्ड की मदद से बना हुआ है वाई वेरिएबल जिसमें असाइन हुआ है वन। अच्छा, इसको कॉल कराने की ज़रूरत तो है नहीं क्योंकि ये तो इफ़ का ब्लॉक है, ठीक है, ये तो चली जाएगा पढ़ते ही। तो var y assign one console inside if block y assign y की वैल्यू, तो ये कंडीशन चलेगी। इफ़ के अंदर हमने कंसोल लॉग लगाया तो इसलिए मैंने मैसेज भी लिख दिया इनसाइड इफ ब्लॉक वाई की वैल्यू, तो देखिए क्या प्रिंट हुआ, इनसाइड इफ ब्लॉक वाई की वैल्यू वन, बिल्कुल ठीक है। अब देखना इंटरेस्टिंग चीज़, ट्राई कैच हमने फिर यहाँ पे लगाया जैसे ऊपर लगाया। अब देखना क्या होगा, हमने इफ ब्लॉक के अंदर बना हुआ वाई वेरिएबल को बाहर एक्सेस कर रहे हैं इफ ब्लॉक के, Outside of if block y is equal to, तो देखिए क्या प्रिंट हुआ। ये है फंक्शन स्कोप का मतलब। अब भी, भी तो यही प्रिंट होना चाहिए, वो इसलिए नहीं हो रहा क्योंकि वेयर कीवर्ड की मदद से बने हुए वेरिएबल का स्कोप फंक्शन स्कोप होता है। अदर देन फंक्शन ब्लॉक के अलावा कोई दूसरा ब्लॉक है तो वो एक्सेसिबल हो जाएगा आउटसाइड ऑफ ब्लॉक, तो इसलिए ये प्रिंट नहीं हुआ। इफ़ का ब्लॉक है, ये फंक्शन का ब्लॉक नहीं है, इसलिए ये आउटसाइड इफ ब्लॉक भी वाई की वैल्यू एक्सेस हो जा रही है, वाई एक्सेस हो जा रहा है, तो इसलिए आउटपुट आया। अब इसी की जगह आप let और const को करके देखना, ठीक है। तो let के केस में क्या होगा, ये वाला चल जाएगा और यहाँ पर भी ये वाला चल जाएगा क्योंकि वो ब्लॉक स्कोप है, ठीक है। वेयर की जगह इसको let करोगे ना तो ये तो चलेगा चलेगा, लेकिन फिर ये नहीं चलेगा, ये चलेगा। क्यों? क्योंकि वो ब्लॉक स्कोप है, सिमिलर const में, ठीक है। इन दी एग्जाम्पल अबव, ये ऊपर वाले एग्जाम्पल में even though the variable y declare inside the if block, मैंने ये लिख दिया है थोड़ा और डिटेल में, अगर आपको समझने में प्रॉब्लम हुई हो तो आप पढ़ के भी इसको समझ सकते हैं। It is accessible outside of block, बिल्कुल, because of the function level scoping है, वेयर कीवर्ड के वेयर कीवर्ड की मदद से बने हुए वेरिएबल की। This behaviour is often considered a source of confusion, हाँ ये कंफ्यूजन करेगा एज ए बिगनर को, and bugs in JavaScript. To overcome this scoping issue always try करें कि आप let और const का यूज करें, और अब रिकमेंडेड भी ये किया जाता है। ये जो वेयर है ना, वनीला JavaScript का कॉन्सेप्ट है, जो पुरानी JavaScript थी प्लेन JavaScript, उसमें होता था वेयर कीवर्ड। अभी जो एक स्क्रिप्ट आ गए, जो नए नए कॉन्सेप्ट आए JavaScript में, उसमें let और const का, let और const को इंट्रोड्यूस किया गया है। तो आप उन्हीं कीवर्ड को यूज करें वेरिएबल को बनाने के लिए, है ना, वेरिएबल ऑब्जेक्ट एरे जो भी बना रहे हैं तो let और const का ही यूज करें। Unlike var, variable declare with let and const है ब्लॉक लेवल स्कोप। अभी आपको समझ में आ गया होगा बिल्कुल, क्योंकि मैंने ये वाला एग्जाम्पल से आपको काफ़ी मतलब पूरी तरह समझ में आ गया होगा, ठीक है। विच मीन्स, कमेंट करके और बताना अगर नहीं आए, वरना अब तो आ जाना चाहिए। Which means they are limited to the block where they are defined. This provide more predictable and intuitive scoping behaviour in JavaScript. Var allow redeclaration, है ना, वेयर में क्या है कि एक बार हमने वेरिएबल डिक्लेयर किया, दोबारा हम कर सकते हैं, ये वैलिड है, इसमें कोई एरर नहीं आएगी। जबकि let और const में ऐसा करेंगे ना, एक बार अगर y में वैल्यू असाइन कर दी, दोबारा हम डिक्लेयर करके असाइन कर रहे हैं तो ये गलत है, इस तरह से एरर आ जाएगी, y already has been declare, ठीक है, const के केस में भी तो वही लाइन लिखी हुई है।
Let and const are not hoisted, हाँ, जबकि वेर होस्टेड होते हैं। ये होस्टिंग के कॉन्सेप्ट में आपने पढ़ा होगा, मैंने आपको बताया था, let और const होस्टेड नहीं होते, ठीक है। इसका मतलब ये है, देखो होस्टिंग का भी आ गया एग्जाम्पल कि वेर एक्स असाइन वन करेंगे, एक्स को एक्सेस करेंगे तो इंटरनली क्या होगा, वेर एक्स असाइन कुछ भी नहीं है ना, वेर एक्स आएगा सिर्फ। क्या होगा कि वेर एक्स इतना जो मैंने सेलेक्ट किया ये कंसोल लॉग के ऊपर चला जाएगा, क्यों, with the concept of hoisting. और एक्स असाइन वन जो लिखा है ये इसी लाइन में रहेगा जिस लाइन में है, तो इसलिए क्योंकि वेर एक्स ऊपर चला गया कंसोल लॉग के, तो हमने एक्स को एक्सेस करा तो ये आया अनडिफाइंड। ये इंटरनली होता है JavaScript कंपाइलर के द्वारा, जबकि let और const होस्टेड नहीं होते, ठीक है। तो इसलिए let y assign to, तो ये इसी लाइन में रहेगा, ये दो लाइन में बन जाएगा कॉन्सेप्ट कि let y और अगली लाइन में let मतलब y assign to, ठीक है, let y और अगली लाइन में y assign to, इस तरह से। लेकिन ये कंसोल लॉग के ऊपर कुछ कोई लाइन नहीं जाएगी, तो इसलिए जब हमने y को एक्सेस किया तो y is not define, उसे मिला ही नहीं y, similar z के केस में, ठीक है। इसी का ही ऊपर लिखा हुआ है यहाँ पर। अब देखिए let और const का, const is a read only variable, ठीक है। Let और const में क्या डिफरेंस है, हमने वेर और let और const का डिफरेंस देखा, अब हम देखते हैं let और const में क्या डिफरेंस है। तो देखिए const जो const जो होता है वो रीड ओनली होता है, इसका मतलब कि एक बार अगर const कीवर्ड की मदद से बने हुए वेरिएबल में वैल्यू असाइन हो गई तो उसमें हम दोबारा असाइन नहीं कर सकते, इस तरह से एरर आ जाएगी असाइनमेंट टू कांस्टेंट वेरिएबल, एक बार जो असाइन हो गई वो हो गई। जबकि let के केस में क्या है कि हमने y में असाइन कर दिया थ्री और फिर y में असाइन करते हैं फोर, तो ये वैलिड है, ठीक है। तो ये इन दोनों का मेन डिफरेंस है, वही लिखा हुआ पर। तो in summary, var let and const are use to declare variable in JavaScript, but they have some important difference in terms of scoping, है ना, स्कोप और hoisting, redeclaration and mutability. Mutability यानी चेंजेबल, है ना, चेंजेबल हो सकते हैं या नहीं हो सकते, उस चीज़ को कहते हैं म्यूटेबिलिटी और इम्यूटेबिलिटी। तो ये सारी चीज़ें इन तीनों में क्या इफेक्ट करती हैं वो हमने देखा, होइस्टिंग, स्कोपिंग, रीडिक्लेरेशन और mutability. It's important to understand these difference in order to write effective and bug free JavaScript code. तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट था एज ए बिगनर के लिए समझना तीनों में क्या डिफरेंस है। तो वो हमने इस वीडियो में और इससे पहले वाली वेरिएबल इन JavaScript टाइटल की वीडियो में भी देखा। तो अभी आपको ये कॉन्सेप्ट क्लियर होना चाहिए, ठीक है, वेर let और const का। तो अगर ये वीडियो आपको पसंद आए इसको ज़रूर लाइक करें और कमेंट करके बताएं अगर आपको समझ में आया और नहीं आया है ना। दोनों लोग जिनको भी ऑडियंस को समझ में आया या नहीं आया दोनों बताएं जिससे मुझे पता पड़े, और कमेंट करके बताएं अगला वीडियो आपको किस टॉपिक पर चाहिए। Thank you.